नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्रोसंजीत और आप लोग देख रहे हैं टेख हेल्प दोस्तो आज हम इस सर्कुट को बनाना सिखेंगे ये एक वैललेश वाटर टेंक ओभर्फ्लो एलाम सर्कुट है तो चलिए शुरू करते हैं और इस सर्कुट को बनाना सीख लेते हैं दोस्तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना परेगा एक 433MHZ RF transmitter और receiver module आद हमें लेना परेगा एक मोटा copper wire का टुकरा उसके बाद उस copper wire के टुकरे से हम ऐसा दो एंटेना बना लेंगे अब हम एक एंटेना को receiver सर्कुट के इस pin के साथ और दूसरे एंटेना को हम transmitter सर्कुट के इस pin के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हमें लेना परेगा एक BC557 transistor और एक 1K resistor उसके बाद इस transistor का emitter pin हम इस receiver circuit के इस pin के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे उसके बाद इस resistor को हम इस receiver circuit के इस pin के साथ और इस transistor के base pin के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हमें लेना परेगा एक mini buzzer उसके बाद इस buzzer का negative pin हम इस receiver circuit के इस pin के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे उसके बाद इस buzzer का positive pin हम इस transistor के collector pin के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे तो दोस्तो ये receiver circuit का connection कॉंप्लीट हो चुका है तो चलिए अब हम transmitter circuit का connection देख लेते हैं दोस्तो देखिए ये है transmitter circuit का connection आप लोगों को भी बिल्कुल ऐसे ही transmitter circuit का connection करना है तो दोस्तो ये छोटा सा circuit की तैयार हो चुका है तो चलिए अब हम इसे चिक करके देखते हैं तोस्तो ये खोज़े आई में सब्सक्राइब करें कर दोस्तो फुका है तो दोस्तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से इस सर्कित को अपने घर पे बना सकते हैं तो दोस्तो आज इतना ही आप लोगों से फिर बात होगी आगले ट्यूटोरियाल में तब तक के लिए बाई फ्रेंड्स एंड थैंक्स फॉर वाचिंग